नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Education Key86 में। लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। अगर नोटिफिकेशन नहीं पहुंच रहा आप लोगों के पास तो आप लोग जल्द से जल्द यहाँ पे, जी हाँ, हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम पे आपको सारे वीडियो के पीडीएफ के साथ उसका वीडियो लिंक भी शेयर कर देते हैं। दोस्तों, बड़ी अपडेट आ रही है Odisha Power Transmission Corporation Limited की तरफ से। ये government of Odisha undertaking company है जिसने यहाँ पे वैकेंसी निकाली है दो सौ बासठ पदों की। लगातार ऐसे ही पल पल की अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं अपने चैनल के माध्यम से। तो आप लोग भी अपने अगर योग्यता के अनुसार जिस वैकेंसी के लिए अपडेटेड रहते हैं तो आप जरूर अप्लाई करें। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं कमेंट करके। जी हाँ, और दूसरा चीज़ है यहाँ पे कि देखिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जो डेट मेंशन किया गया है, यानी कि कल से ही अप्लाई कर सकते हैं आप लोग यहाँ पे 10 जनवरी से लेकर 10 फरवरी तक के बीच में एक महीने का पूरा ये समय दिया गया है आप लोगों को आवेदन करने का। तो चलिए मैं इसके नोटिफिकेशन को यहाँ से दिखलाना चाहूँगा और आप लोग इस पेज पे आके जो है ना, आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लॉग इन कर सकते हैं। अगर नए कैंडिडेट हैं तो आप पहले रजिस्टर कर लीजिएगा खुद को यहाँ पे, और उसके बाद आप इसके लिए लॉग इन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म भी भर लीजिएगा। चूँकि ये सीबीटी एग्जाम होने के बाद ही आपका यहाँ पे चयन होगा, तो ये एक अच्छी प्रक्रिया है। यहाँ पे दोस्तों मैनेजमेंट ट्रेनिंग असिस्टेंट और इंजीनियर और साथ में ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है दो सौ बासठ पदों की। जी हाँ, और आपको मैं एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि ये जो नोटिफिकेशन है यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं नोटिफिकेशन को टेलीग्राम पे भी शेयर कर दिया है, वहां से आके देख सकते हैं। दूसरी अपडेट है यहाँ पे दोस्तों कि देखिए बीपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं परीक्षा की, तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है new year resolution to crack the sixty seventh BPSC. देखिए यहाँ पे पीटी से लेकर आप Mains तक की तैयारी कर सकते हैं बिल्कुल, और खासकर जो Mains में उत्तर लेखन होता है, जो कि चूंकि यहाँ पे सब्जेक्टिव पेपर होता है हमारा बीपीएससी में Mains को पेपर को लेकर, तो इसमें आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर जो है यहाँ पे आपको एजुकेट करेंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ से पीडीएफ मटेरियल के अलावा टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड की जाएंगी, जो कि बिहार के शीर्ष शिक्षकों, शिक्षकों के द्वारा ये बीपीएससी मेन्स के कठिन प्रश्नों को कैसे हल करना है उसके बारे में बताया जाएगा, और खासकर इसकी तैयारी वैसे ही कराया जाएगा जैसे कि आपका रिजल्ट हो सके। तो आप भी यहाँ पे इनका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और जल्दी करिए, अनअकैडमी आपके लिए कुछ मुफ्त लाइव क्लासेस भी दे देगा इस यहाँ पे सेक्शन में, इस कोर्स में आपको। और फ्री सत्रों के अनुसार अनलॉक करने के लिए आपको एक कोड का इस्तेमाल करना होगा। वो कोड हमारा आप यूज कर सकते हैं जितेंद्र, जितेंद्र टेन। तो यहां से आप लोग क्या कीजिएगा, इस कोड को यूज कर लीजिएगा जितेंद्र टेन। तो इस कोड को यूज करते ही से ही आपको टेन परसेंट का हर कोर्स पे डिस्काउंट मिल जाएगा। यही नहीं, बीपीएससी के अलावा और भी कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो आप इस कोड का इस्तेमाल जरूर करेंगे। दोस्तों मैंने इसका नोटिफिकेशन यहाँ पे आउट आउट यहाँ पे जो आउट किया गया था उसको डाउनलोड कर लिया है। और ये आपको एक चीज़ क्लियर कर दे कि ये जो आपका वैकेंसी है ये संविदा के आधार पे, यानी कि कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस जॉब होगा आपका। 10 तारीख से लेकर 10 फरवरी तक आप आवेदन कर सकते हैं। Odisha power transmission corporation of India limited की तरफ से ये वैकेंसी अपडेट की गई है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे सैलरी भी काफ़ी अच्छी है। तो मैं आपको सबसे पहले तो यहाँ पे दिखलाना चाहूँगा कि जो नंबर ऑफ वैकेंसीज है यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो दी गई है, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो कुछ बैकलॉग्स कैटेगरी के वैकेंसीज है वो भी चेक कर सकते हैं। कुछ पोस्ट यहाँ पे दोस्तों engagement and the career development को लेकर है, जिसके लिए प्रोजेक्ट तैयार किए गए हैं। यहाँ पे सैलरी काफ़ी अच्छी है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। या ये सब बेसिक पे सैलरी है आपका, लगभग चौवालीस हज़ार के आसपास जो है आपकी सैलरी स्केल बन सकती है। बट ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है, ये आप ध्यान रखेंगे यहाँ से। ओके, यहाँ पे कुछ और भी पोस्ट है, जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे कि आपको सैलरी को लेकर जो यहाँ पे अपडेट किया गया है, पहले साल आप ज्वाइन करेंगे तो 20 साल एज ए ट्रेनी आपको यहाँ पे दी जाएगी, और दूसरे साल बाईस हज़ार, फिर छब्बीस, चौबीस हज़ार, फिर छब्बीस हज़ार, फिर उनतीस हज़ार, फिर आपको बत्तीस हज़ार, इस तरह से करके आपको हर साल जो है यहाँ पे सैलरी इंक्रीमेंट भी किया जाएगा विद द टीए और डीए। यहाँ पे ध्यान रखेंगे। सेलेक्टेड कैंडिडेट जि-, जितने भी होंगे वो एक साल के यहाँ पे, अ, प्रोविजन पीरियड पे काम करेंगे OPTCL में, जो कि यहाँ से इंक्लूड किया गया है आप लोगों के लिए। खैर, यहाँ पे आपको इसेंशियल क्वालिफिकेशन से अपडेट किया गया है। इसमें जो छात्र, अ, management training for the electrical के लिए आवेदन करेगा तो डिप्लोमा उनका होना चाहिए इन इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉ-, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में 60% एग्रीगेट के साथ। ये ध्यान रखेंगे, एग्रीगेट बोला गया यानी कि थ्रू आउट यहाँ पे आपको 60% होना चाहिए। एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे एस सी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए 50% यहाँ पे अपडेट किया गया है। एज की बात कर ले यहाँ पे तो 32 साल, 21 से लेकर 32 साल तक के छात्र इधर आवेदन कर सकते हैं। और जो भी कैटेगरी मतलब उड़ीसा से आते हैं छात्र, उनको यहाँ पे एज में रिलैक्सेशन भी जरूर दिया जाएगा। बट जो भी अलग अदर स्टेट से हैं छात्र आवेदन कर सकते हैं, उनको यहाँ पे एज रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, वो जनरल कैटेगरी से आवेदन करेंगे यहाँ पे। तो ये एक अपडेट है यहाँ पे। और जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो आपके मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट को लेकर ही काउंट किया जाएगा। तो यहाँ से आप इसको अपडेट भी करके देख सकते हैं। बाद में आपका जो चयन का आधार होगा ये मैं आपको यहाँ से दिखलाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो आपका जो सीबीटी टेस्ट होगा उसमें 50% मार्क्स एटलीस्ट आना चाहिए आप लोग का, जो जनरल कैटेगरी में है। जो एससी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में है वो 40% के साथ यहाँ क्वालिफाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे, अ, एक आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा, बट वो क्वालिफाइंग मार्क्स पे होगा आधारित। लेकिन आवेदन करने का शुल्क यहाँ पे ज़्यादा है, एक हज़ार रुपये लिया जा रहा है। और जो एस सी, एस टी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में है छात्र यहाँ पे पाँच सौ रुपये देकर आवेदन करेंगे। तो ये आपको ऑनलाइन आवेदन पेमेंट जो है गेटवे पेमेंट से भी कर सकते हैं आप लोग, जो भी प्रोसेस होता है ऑनलाइन पेमेंट करने का। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन जो होंगे आपके भुवनेश्वर, कटक और बेरहमपुर और राउरकेला, बालासोर और संबलपुर, जयपुर, यहाँ पे आपका सेंटर होगा, यहाँ पे ये ध्यान रखेंगे। और आपका सेंटर चेंज नहीं होगा आप जब एक बार सेंटर भर देंगे तो। तो देख लीजिएगा कहाँ आपको जाने में ज़्यादा कन्वीनियंट है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा और खुद के पैसे से ही जाना आना है वहाँ पे, तो इस बात का भी ध्यान रखिएगा। दोस्तों ये कैसे अप्लाई करना है, तो आप OPTCL के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ पे अपना जाने से पहले ना फ़ोटो और सिग्नेचर का जो साइज़ है वो थोड़ा सा पहले एडिट करके रख लीजिएगा फॉर्म भरने से पहले। तो यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको टेंथ पास और क्वालिफिकेशन पास सर्टिफिकेट आपका जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो जो भी पोस्ट के लिए आप आवेदन करेंगे वो कास्ट सर्टिफिकेट जो जो छात्र यहाँ पे उड़ीसा से बिलोंग करते हैं उनका लगेगा। PWD जो है छात्र यहाँ पे जो भी छात्र हैं उनका सर्टिफिकेट, एक सर्विसमैन है तो उसका सर्टिफिकेट, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो 10 फरवरी तक आप इसको लिए आवेदन कर सकते हैं। और OPTCL recruitment जो है यहाँ पे एडवाइस कर रही है कि आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे ही जाके आवेदन करेंगे, किसी फेक वेबसाइट का ध्यान रखें, उस पर जाके आपको आवेदन नहीं करना है। तो यहाँ पे आप देखिएगा इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी दिया गया इस पीडीएफ में, तो यहाँ से आप जाके इसके लिए आवेदन भी कर सकते हैं। दोस्तों आपने देखा जो कि ग्रेजुएट इंजीनियर के लिए, जूनियर इंजीनियर का पोस्ट के लिए आवेदन करने के लिए 40 पोस्ट वहाँ पे दिए गए हैं। और अब ये जो है अप्रेंटिसशिप के लिए है, यहाँ पे ग्रेजुएट अप्रेंटिस आवेदन कर सकते हैं 232 पद। तो टोटल मिला के दो सौ बासठ पदों का ये जो है यहाँ पे पूरा रिक्रूटमेंट अपडेट दिया गया। लेकिन इसके लिए आवेदन करने का जो तिथि है वो 25 जनवरी लास्ट डेट है, ये ध्यान रखेंगे। जो भी अप्रेंटिस एक्ट 1961 के तहत यहाँ पे आवेदन करेंगे छात्र, जो डिप्लोमा और इंजीनियरिंग टेक्निकल सेक्टर के लिए आवेदन करेंगे ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए, तो यहाँ पे आपके लिए पोस्ट दिए गए हैं। लेकिन इनकी सैलरी स्केल कम होगी क्योंकि अप्रेंटिसशिप की जॉब है और ये एक साल का ट्रेनिंग पीरियड का जॉब होता है, जो जिसमें कि आपको नौ हज़ार रुपये स्टाइपेंड सैलरी के तौर पर मिलेगा और जो डिप्लोमा होंगे उनको आठ हज़ार मिलेगा। तो इलेक्ट्रिकल के लिए चालीस पोस्ट हैं इधर आप लोग को जो मैंने बताया है, ठीक है, और जो ग्रेजुएट लेवल में आवेदन करेंगे उनके लिए था। लेकिन मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए जो आवेदन करेंगे उनके लिए चालीस पोस्ट अलग से है, जिसकी सैलरी यहाँ पे बत्तीस हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये तक है और चौवालीस हज़ार तक ये टी ए डी ए मिलाकर आपको मिल सकेगी। ओके, यहाँ पे अपडेट देख सकते हैं, जो भी छात्र आवेदन करेंगे उनके पास जो इस डिसिप्लिन में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, यानी कि बी बी टेक होंगे तो ही आवेदन करेंगे। तो टोटल यहाँ पे अगर देखें तो ये आपका 80 पोस्ट है यहाँ पे, जिसमें कि electrical, electronics and telecommunication engineering applied कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन वाले छात्र अप्लाइड कर सकते हैं, और engineering, electronics and telecommunication, information technology, computer science engineering वाले छात्र जो है इधर आवेदन कर सकते हैं। टोटल 80 पदों की वैकेंसी है यहाँ पे for the graduate apprentice. Diploma apprentice के लिए जो कि टेक्नीशियन का पोस्ट होगा यहाँ पे दोस्तों, ये करीब 200 के आसपास का पोस्ट है। तो ये टोटल मिला के 232 पदों का वैकेंसी है, जिसमें कि इनको मिलेगा आठ हज़ार रुपये स्टाइपेंड सैलरी के तौर पे। ये घटाया और बढ़ाया भी जा सकता है। ये अपडेट जो है यहाँ पे इनके क्वालिफिकेशन आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो कि मैंने बताया बी बी टेक होना चाहिए और डिप्लोमा वाले के लिए डिप्लोमा का डिग्री तीन साल की कंप्लीट होनी चाहिए।
जो यहाँ इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। तो आप अभी आवेदन कर लें। जी हाँ, लिंक एक्टिवेट हो चुका है आप लोगों के लिए। और कोई भी देखिए यहाँ पे मोड ऑफ सिलेक्शन थोड़ा अलग है इनके लिए, यहाँ पे परसेंटेज के आधार पे आपका जो मेरिट बनेगा इसको ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। तो इसके लिए आपको आवेदन कैसे करना है, तो सबसे पहले तो आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए M H R D dot G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पे ग्रेजुएट डिग्री या डिप्लोमा टेक्नीशियन के लिए आप आवेदन कर रहे हैं तो ठीक है, इस बात का यहाँ ध्यान रखिएगा। अप्लाई करने का भी लिंक एक्टिवेट हो चुका है जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको दिया जा चुका है। और इसके लिए जो डेट है वो 25 जनवरी लास्ट डेट है, आप इधर आवेदन 5 बजे से पहले कर लीजिएगा, ठीक है। ये अपडेट है दोस्तों इस वैकेंसी को लेकर। तो टोटल दो सौ बासठ पदों की वैकेंसी का अपडेट हमने आपको दिया है इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कीजिए यार, आप लोग के लिए वीडियो बनाया जा रहा है ताकि आप अगर एलिजिबल हैं किसी भी पोस्ट के लिए तो आवेदन कर सकें। ऑल द बेस्ट, धन्यवाद। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में जल्द ही।